हेलो दोस्तो कैसे हैं आप लोग आसा करता हूँ कि आप लोग ठीके होंगे दोस्तो आग यहां एक और जबर्जस फोटो इडिटिंग की टूटोरियल को लेका जो कि अपने फोटो को स्वर्ग जैसा बना सकते हैं दोस्तो कुछी सतर के फोटो इडिट करने के लिए एक अप् इस शाज तो चलिए दोस्तो अपना fix art ओपेन की जिए, आगे का प्रोसेस कि चूए। नीचे देखेए प्लस का अइकन इस पर किजिए दोस्तो जो भी आप vegground png जो भी मैं यहां पर एड़ करूंगा यूज करूँगा आप लोगको description मिल जाएगा वहां से download कर लेजिएगा तो चलिए दोस्तों एक बेग्राउंड को add कर लेते हैं दोस्तों हमारा background photo add हो चुका है यहाँ पर देखे add photo का option है इस पर click कीजिए दोस्तों उपर देखे recent का option इस पर click कीजिए download में जाके दोस्तों word वाली दो png को add कर लेजिए कुछ इस तरह से अगेन दोस्तों दोनों photo png को कुछ इस तरह से छोटा करके यहाँ पर fix कर देजिए देख लेजिए कुछ इस तरह से अगेन दोस्तों add photo पर click कीजिए उपर देखे recent का option उस पर click कीजिए डाउलोड में जाके दोस्तो विंग वाली png को एड़ कर लेजिए दोस्तो फोटो को कुछी स्थर से यहां पर fix कर देजिए देख लेजिए कुछी स्थर से दोस्तो जो अपनी wings वाली जो png है न देखिए color match नहीं कर रहा है कर देजिए उपर देखिए दोस्तो contrast का option इस पर क्लिक कीजिए कुछी स्थर से minus कर देजिए देखिए दोस्तो जो अपने wings वाली जो png है न अपने background के हिसाफ से match हो गया है दोस्तो जब आप edit कीजिएगा तो थोड़ा time लगा के अच्छे से match कर लेजिएगा दोस्तो अगर आप लोग अच्छे से match नहीं करेंगे तो अपना photo अच्छा look नहीं देगा अगेन दोस्तो add photo पे क्लिक कीजिए उपर देखिए recent का option इस पे क्लिक कीजिए download में जाके दोस्तो अपनी खुद की png को add कर लेजिए दोस्तो अपनी खुद की png को कुछी तरह से यहां पर fix कर देजिए दोस्तो जो अपनी wings वाली जो png है ना देखिए थोड़ा अपनी body की साफ से बड़ी लग रही है थोड़ा सी तो छोटा कर देजिए दोस्तो बेग्राउंड की साफ से अपनी body match नहीं कर रही है तो इसको भी body को match करनी है color match करनी है तो दोस्तो इनीचे देखिए object का option है इस पे click कीजिए दोस्तो temperature पे click कीजिए कुछी तरह से minus कर देजिए temperature को अगें दोस्तो ऊपर देखिए contrast का option उस पे click कीजिए दोस्तो इसको थोड़ा सा plus कर देजिए अगें दोस्तो डिगनेश को थोड़ा सा plus कर देजिए अगें दोस्तो add photo पे click कीजिए उपर देखिए recent का option उस पे click कीजिए डाउनलोड में जाके दोस्तो shadow वाला png को add कर लेजिए दोस्तो अपनी shadow वाली png को कुछी तर से छोटा करके अपने घोटनों के पास रख देजिए दोस्तो capacity को थोड़ा सा कम कर देजिए दोस्तो यहां से अपनी shadow वाली png को duplicate कर लेजिए कुछी तरह से दोस्तो shadow वाली png को कुछी तरह से यहां पे fix कर देजिए आगें दोस्तो Add photo पे क्लिक कीजिए Recent पे क्लिक कीजिए Download में जाके दोस्तो White वाली पियांजी को Select कर लिए दोस्तो नीचे देखे Blend करके Option इस पे क्लिक कीजिए Screen पे क्लिक कर दीजिए दोस्तो हम White, Light वाली पियांजी इसलिए add कर रहे हैंगे दोस्तों एक और डूब्लकेट कीजिए और यहां पर लेकर फिक्स कर दीजिए अगें दोस्तों एक और डूब्लकेट कीजिए और यहां पर फिक्स कर दीजिए दोस्तों यहां से डन कर दीजिए अगेन दोस्तों एड फोटो पे कलिक किदे रिसेंट पे कलिक किजिए डॉल्लोड में जाके दोस्तों क्या बोलते हैं गर में वाला माला को क्लिक कर लिजिए दोस्तों चोटा कर दोस्तों यहां से डन कर दीजिए दोस्तों फोटो को गैलरी में सेप करने के लिए नीचे देखिए कि ड्रो का ओप्सन है इस पे क्लिक कीजिए क्लिक करने के बाद दोस्तों देखिए यहां पर थ्री डोट का ओप्सन है इस पे क्लिक कीजिए Save Image पे क्लिक कर देजिए दोस्तो अपनी वीडियो अभी खतम नहीं हुई है अभी तो दोस्तो अपनी फोटो को Professional बनाने के लिए दोस्तो चलिए अपने Lightroom अप्लिकेशन में दोस्तो अपने Lightroom अप्लिकेशन Open हो चुका है यहाँ पे क्लिक कीजिए क्लिक करने के बाद दोस्तो यहाँ पे देखिए एक प्लस का इकन इस पे क्लिक कीजिए क्लिक करने के बाद दोस्तो जो अभी अपने फोटो के डिट की है ना उसको सलेट कर लिजिए आगें दोस्तो यहाँ पे क्लिक कीजिए दोस्तो temperature को थोड़ा सा plus कर दीजिए दोस्तो ये दोनों को नहीं छेड़ना है नीचे देखिए saturation का option इस पे click कीजिए और इसको थोड़ा सा plus कर दीजिए आगें दोस्तो यहाँ पे click कीजिए दोस्तो shadow को थोड़ा सा plus कर दीजिए दोस्तो और किसी को नई छेड़ना है नीचे दिखिए Blacks का Option इस पर क्लिक कीजिए थोड़ा से इसको मैनस कर दीजिए दोस्तो अपनी फोटो कमपलेट हो चुकी है गैलरी में सेफ करने के लिए उपर देखिए Share का Option इस पर क्लिक कीजिए नीचे देखिए Export का Option इस पर क्लिक कीजिए और यहाँ पर क्लिक कर देजिए दोस्तो अगर आप लोग को मेरी थोड़ी सी वी वीडियो अच्छी लगी है तो फिलिज आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर देजिए और हाँ घंटा को दावाना ना भूलिएगा